जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कजरी तीज का पर्व साल 2023 में कब मनाया जाएगा, 1 सितंबर को या फिर 2 सितंबर को, इसकी सही तारीख क्या है। साथ ही आपको कजरी तीज की पूजा का शुभ मुहूर्त भी बताऊंगी और इसकी संपूर्ण पूजा विधि क्या है इसकी भी जानकारी दूंगी। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, कजरी तीज का पर्व भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को मनाई जाती है। कजरी तीज को कजली तीज, बड़ी तीज या satudi teej के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती जी की विधिवत पूजा अर्चना की जाती है। कई जगहों पर कजरी तीज के दिन नीम के पेड़ की पूजा का भी विधान है। दोस्तों, इस व्रत को सुहागिन महिलाएं अपने पति की लंबी आयु के लिए रखती हैं। वहीं कुंवारी लड़कियां भी ये व्रत अच्छे वर की कामना के लिए करती हैं। इस दिन माता पार्वती जी की पूजा अर्चना करने का विशेष महत्व है। इस व्रत को करने से दाम्पत्य जीवन में प्रेम और समृद्धि बनी रहती है। ये व्रत वैवाहिक जीवन के क्लेश को दूर करता है। साथ ही संतान और परिवार की खुशहाली के लिए भी ये व्रत रखा जाता है। मान्यताओं के अनुसार ये व्रत सबसे पहले माता पार्वती ने किया था। उन्होंने भगवान शिव को पाने के लिए इस व्रत को रखा था। दोस्तों, इस दिन झूला झूलने व गीत गाने की भी परंपरा है। इसके अलावा इस दिन गेहूं, जौ, चना और चावल के सत्तू में घी मिलाकर कई तरह के पकवान बनाए जाते हैं और इस व्रत को शाम को चंद्रोदय के बाद खोला जाता है। इसके अलावा इस दिन गाय की भी पूजा की जाती है। आटे की 7 रोटियां बनाकर उस पर गुड़ रखकर गाय को खिलाया जाता है। इसके बाद व्रत खोला जाता है। व्रती महिला को कजरी तीज के दिन प्रातःकाल सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। इसके बाद पूजा की तैयारी करें। आप पहले कुछ रेत व मिट्टी जमा करें, उससे एक तालाब बना लें जो ठीक से बना होना चाहिए ताकि इसमें डाला गया पानी लीक ना हो। अब तालाब के किनारे मध्य में नीम की एक डाली को लगा दीजिए, उसके ऊपर लाल रंग की ओढ़नी उड़ा दीजिए। इसके बाद इसके पास गणेश जी, भगवान शिव और माता पार्वती जी की प्रतिमा स्थापित करें और साथ ही कलश की स्थापना करें। कलश के ऊपरी सिरे पर मौली बांध लें और कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह भी बना लें। अब कलश में कुमकुम चावल के साथ सत्तू और गुड़ भी चढ़ाएं, साथ ही एक सिक्का भी रखें। इसी के साथ गणेश, शिव पार्वती की भी पूजा करें। उन्हें भी कुमकुम, चावल, अक्षत, सत्तू, गुड़, सिक्का और फल आदि अर्पित करें। धूप दीप जलाएं।
इसी तरह से नीमड़ी माता की भी पूजा करें और सत्तू तीज माता को भी अर्पित करें। इसके बाद तालाब में दूध और पानी डालें। दोस्तों, विवाहित महिलाओं को तालाब के पास कुमकुम, मेहंदी और काजल के सात डॉट राउंड्स लगाने होते हैं। वहीं अविवाहित महिलाओं को सोलह बार राउंड डॉट्स लगाने होते हैं। अब व्रत कथा शुरू करने से पहले अगरबत्ती, धूप बत्ती आदि जला लें और व्रत कथा को पूरा करने के बाद महिलाओं को तालाब में सभी चीज़ें जैसे सत्तू, फल, सिक्के और ओढ़नी का प्रतिबिंब देखने की ज़रूरत होती है जो आपने तीज माता को चढ़ाया है। इसके साथ ही वे उस तालाब में दीपक और गहनों का भी प्रतिबिंब देखती हैं। व्रत कथा खत्म हो जाने के बाद आरती गाएं और तीज माता से अपने पति की दीर्घायु के लिए प्रार्थना करें। अब वहीं खड़े होकर तीज माता के चारों ओर तीन बार परिक्रमा करें और जब चंद्रोदय हो जाए तो चंद्रमा को अर्घ देकर चंद्रमा की विधिवत पूजा करें। इसके बाद सत्तू खाकर व्रत को खोलें। चलिए जानते हैं कि साल 2023 में कजरी तीज का व्रत कब रखा जाएगा। तो आपको बता दें कि कजरी तीज का व्रत 2 सितंबर 2023 दिन शनिवार को रखा जाएगा और तृतीया तिथि की शुरुआत 1 सितंबर 2023 की रात को ग्यारह बजकर पचास मिनट पर होगी और तृतीया तिथि की समाप्ति 2 सितंबर 2023 की रात को आठ बजकर उनचास मिनट पर हो जाएगी। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।